नमस्कार, कक्षा आठ एक्सरसाइज तीन पॉइंट दो का प्रश्न नंबर चार हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण 165 डिग्री का हो। बच्चों, हमें नहीं पता कि समबहुभुज की कितनी भुजाएँ हैं, लेकिन मैं आपको क्वेश्चन समझाने के लिए मान लेता हूं कि मान लो यह एक त्रिभुज है, ठीक है, ये इसका बाहर वाला कोण है, ये इसका बाहर वाला कोण है और ये इसका बाहर वाला कोण है, ठीक है जी। तो हमें दिया गया है यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण, अंतःकोण यानी अंदर वाला कोण, अंदर वाला कोण है 165, तो बाहर वाला कितना होगा? देखिए सीधी रेखा है, कुल कोण होगा 180 डिग्री रैखिक युग्म, और ये 165 है तो ये बाहर वाला कितना होगा 15। इसी प्रकार से ये अंदर वाला 165 है तो बाहर वाला कितना होगा 15। इसी प्रकार से ये 165 है तो बाहर वाला कितना होगा 15। हमें नहीं पता इसकी कितनी भुजाएं हैं, लेकिन हमने ये ज़रूर देख लिया कि यदि अंतःकोण 165 डिग्री है तो बाहर वाले कोण 15 डिग्री होंगे, ठीक है। तो देखिए हमने पढ़ा था किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग कितना होता है, 360 डिग्री होता है, और प्रत्येक बाह्य कोण किसके बराबर आया, अभी हमने निकाला बाह्य कोण, हर बाहर वाला कोण किसके डिग्री के बराबर आया, 15 डिग्री के बराबर आया, तो यहां हमने लिख दिया 15 डिग्री। बाह्य कोणों का जोड़ दिया हुआ है 360, हर बाह्य कोण 15 डिग्री के बराबर है, तो कितने बाह्य कोण हुए या कितनी भुजाएं हुई, जितने कोण होंगे उतनी भुजाएं होंगी। तो मैं लिखता हूं भुजाओं की संख्या, ये बिल्कुल प्रश्न तीन जैसा हो गया है। भुजाओं की संख्या होगी, हम 360 को 15 से भाग कर देंगे। तो देखिए 360 को 15 से भाग करने पर 15 दूनी 30, 6 में से 0 निकाला 6, ऊपर से उतारा 0, ये आ गया 60। तो 15 के पहाड़े में 60, 15 चौके 60, 60 में से 60 निकाला 0, इसका मतलब 360 को 15 से भाग करके कितना आ गया, 24 आ गया, 24 डिग्री। इसका अर्थ यह है कि समबहुभुज की कितनी संख्या, कितनी भुजाएं हैं, पंद्रह, सॉरी चौबीस। तो हम लिख देंगे सम बहुभुज की 24 भुजाएं हैं।
यही हमारा उत्तर है। आशा करता हूँ यह प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यदि आपको समझ आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।